पायल के इस ट्वीट पर बहुत से यूजर्स उन्हें ही घेरने लगे लोग लिखने लगे कि बैण तूत तो रहने ही दे बाद में स्वरा ने भी पायल के ट्वीट पर जवाब दिया ट्वीटर पर स्वरा के जवाब की काफी तारीफ हो रही है तो कुछ लोग स्वरा को ट्रोल भी कर रहे हैं ट्रिपल तलाग दिया था वो लेडी जो पांच बच्चों की मा थी उन्होंने सुप्रीम कोट में केस फाइल किया था क्रिमिनल केस and she got victory by the सुप्रीम कोट saying that her husband has to pay her alimony बट आप जिस पार्टी को सपोर्ट करती है वो पार्टी is anti-woman, is anti-Indian Muslim woman क्योंकि ना वो त्रिपल तलाग बिल पास होने देते हैं, ना वो हलाला के उपर कोई movement करते हैं, ना वो obviously population control bill ऐसे topic के उपर discussion भी करना चाहते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ मुसल्मानों की population बढ़ानी है और मुसल्मान आदमियों के लिए काम करना है, they are really not bothered about the Muslim ladies तो उस time पे Rajiv Gandhi ने कोई Muslim woman Protection of Rights on Divorce Act 86 पास किया जिसकी वज़ा से वो जो Supreme Court की alimony थी, जो lifelong alimony थी, that got reduced to 90 days तो आप जिस party को support करती है, वो party की spokesperson, Priyanka Chaturvedi, वो party को छोड़के Shiv Sena join करती है, because वो party फिर से reinstate करती है उन गुंडों को, जो उनके साथ बत्तमीजी कर रहे थे आप वो ही lady है जो Shiv Sena के गुंडों को Taliban से compare करती है तो आप को मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूं कि have you lost all common sense? Have you become so defiant or are you actually so dumb that you go on national television and talk such garbage that BJP is politicizing the surgical strikes? They were asked to give proof of surgical strike and they did give proof because आपकी सरकार जो आप सरकार को support करती है वो सरकार तो बुजदिल थी, नामर्द थी and उसने कभी life में कुछ नहीं किया और अभी वो कहते हैं कि उन्होंने 6 surgical strikes किये तो अब आप उनसे proof क्यों नहीं मांगते कि मुझे आप proof दीजिए कॉंगरेस सरकार कि आपने वो 6 surgical strikes किये अईने